हेलो फ्रेंड्स, आज मैंने बनाई है कद्दू या पंपकिन या काशीफल या सीताफल या कोहड़ा की सब्ज़ी। तो इसके लिए देखिए मैंने एक किलो का बढ़िया सा कद्दू लिया है, एकदम फ्रेश, और ये इसको अच्छे से धो के छिलके के साथ ही काट लिया है क्योंकि इसके छिलके सॉफ्ट है और बीच वाला पार्ट भी एकदम सॉफ्ट था, बीज भी सॉफ्ट था, तो मैंने बीच वाला पार्ट भी ले लिया है। तो ये देखिए बढ़िया सा कद्दू कट के हो गया है रेडी। और इसी के साथ साथ एक बड़ी बारीक कटी प्याज भी काटी है और इसी के साथ मैंने थोड़े से लहसुन काटे हैं और पाँच छः कलियाँ लहसुन है। और तड़के के अंदर डालेंगे सूखी लाल मिर्च, तेज पत्ता और मेथी, ये तीन चीज़ तो ज़रूर डालें। और राई मेथी जीरा तीनों मिला के डेढ़ टीस्पून है। और ये अपने एक टीस्पून हल्दी, वन फोर टीस्पून हींग डालेंगे और डेढ़ टीस्पून धनिया जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून सौंफ का पाउडर, हाफ टी स्पून लौंग काली मिर्च का पाउडर, एक टीस्पून मिर्ची पाउडर और नमक जाएगा स्वादानुसार। और लोहे की कढ़ाई के अंदर मैंने रख दिया है सरसों का तेल और तेल हो गया है गरम। और पहले तो डालेंगे लहसुन, तो आँच को मैंने तेज़ रखा है। लहसुन हल्का सा ब्राउन होगा तभी डाल देंगे तड़के में राई मेथी जीरा। तड़के को होने देते हैं क्रैकल और जैसे ही तड़का क्रैकल होगा उस उसी के साथ साथ ये अपने सूखी लाल मिर्च और तेज़ पत्ता भी डाल देंगे। और तड़का क्रैकल होते ही पहले तो गैस की आंच को करेंगे एकदम स्लो और उसके बाद इसके अंदर पहले डालेंगे प्याज। और प्याज को भी सिर्फ दो तीन मिनट ही भूनना है, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। आँच को तेज़ रख के प्याज को दो तीन मिनट भून लेते हैं। और ये देखिए दो तीन मिनट बाद अपनी प्याज इस तरह से भून के रेडी हो गई है, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं की है। अब सबसे पहले डालेंगे हल्दी और हींग और इसके बाद इसके अंदर पहले तो थोड़ा सा इसको कर लेते हैं मिक्स और इसके अंदर अब डाल देंगे अपने पंपकिन या कोहड़ा कटा हुआ। तो ये देखिए मैंने छिलका और बीच वाला जो गूदा वाला पार्ट होता है वो भी ले लिया था क्योंकि बीज बीज एकदम सॉफ्ट थे। और अभी देखिए ये पूरा फूला फूला है तो नमक हिसाब से ही डालें, ये गया नमक स्वादानुसार क्योंकि ये कद्दू की सब्ज़ी बनने के बाद आधी से भी कम हो जाएगी। तो अभी फूली फूली लग रही है, बाद में बैठ जाएगी। तो ये गया नमक। और अब अपने इसको पहले तो एक बार अच्छे से कर लेते हैं मिक्स और उसके बाद इसको तेज़ आंच करके ढक्कन ढक के दो मिनट पहले तो होने देंगे ताकि अपनी सब्ज़ी ऊपर तक अच्छे से गर्म हो जाए। तो ये कर देते हैं कवर। और ये देखिए दो मिनट बाद अपनी सब्ज़ी तेज़ आंच पे बढ़िया सी ऊपर तक हो गई है गरम। और अब अपने इसको अच्छे से पहले तो वापस करेंगे मिक्स। और ये पंपकिन के अंदर काफ़ी मात्रा में पानी होता है तो ये अपना ही काफ़ी पानी छोड़ेगा। तो अब अपने आँच को कर देंगे मध्यम और मध्यम आँच पे ढक के बीच बीच में चलाते हुए इसको कुक होने देंगे।
तो ये आँच को मैंने कर दिया है मध्यम। और ये देखिए चार पाँच मिनट बाद अपनी सब्ज़ी इस तरह से हुई है। और ये देखिए इसके अंदर पानी छोड़ा है इसने, सब्ज़ी ने। और इसके बाद वापस इसको कवर कर देंगे ताकि जब तक ये अपनी सब्ज़ी कुक नहीं होती है बीच बीच में चलाना ज़रूरी है। तो फिर से इसको कवर कर देते हैं। और अब अपने ये देखिए अपनी सब्ज़ी को होते हुए लगभग आठ दस मिनट हो गए, आधी से ज़्यादा कुक होने आई है। अब डालेंगे धनिया जीरा पाउडर, लौंग काली मिर्च का पाउडर, गरम मसाला, मिर्ची पाउडर और सौंफ का पाउडर। और अगर आपको ये सब्ज़ी खट्टी मीठी बनानी है तो इसी स्टेज पे आप चीनी या गुड़ मिठास के लिए और खट्टेपन के लिए या तो अमचूर पाउडर डालें या खटाई डाल दें या इमली का पल्प डाल दें, बस इसी स्टेज पे। और फिर इसको ढक के प्रॉपर कुक होने दें, तब आपकी खट्टी मीठी बढ़िया सी सब्ज़ी बन जाएगी। पर मैं ऐसे ही बना रही हूँ। और ये देखिए अपनी सब्ज़ी को होते हुए लगभग 12-15 मिनट हो गए हैं और मध्यम आंच पे। तो ये देखिए अपना कद्दू भी बढ़िया सा कुक होके रेडी हो गया है। और आप देख सकते हैं सब्ज़ी कितनी कम हो गई है बनने के बाद। तो इसके अंदर जो काफ़ी मात्रा में पानी था तो वो पानी अभी अब सोख गया है। और इसको अब अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। और ये देखिए अपनी बढ़िया सी सब्ज़ी बनके हो गई है रेडी। इसको आप रोटी, पूरी, पराठा, चावल किसी के भी साथ एंजॉय करें। और अब अपने गैस को कर देंगे बंद और लास्ट में इसके ऊपर डालेंगे बढ़िया सा फ्रेश धनिया। और ये कद्दू की सब्ज़ी इसके साथ मैंने बनाई है बढ़िया सी गर्मा गर्म फूली फूली पूरियाँ, ये चावल की गाढ़ी मलाईदार खीर और इसी के साथ साथ है चावल और ये अरहर की दाल और ये आलू टमाटर की तरी वाली सब्ज़ी भी है और ये गवार फली और इसी के साथ साथ मैंने लहसुन की चटनी भी बनाई है। मेरे वीडियो को इसी तरह से देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में आने वाले बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल समय से मिल जाए। Please like, share and follow my Facebook page. Thank you.